नमस्कार, आप देख रहे हैं Sansad TV की स्पेशल कवरेज। में हूं आपके साथ सूरज मोहन झा। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के साथ 31 जनवरी को संसद के बजट सत्र की शुरुआत होगी। सत्र का पहला भाग 13 फरवरी तक और दूसरा भाग 13 मार्च से 6 अप्रैल तक चलेगा। सत्र के पहले ही दिन आर्थिक सर्वेक्षण पेश किए जाने की उम्मीद है, जबकि 1 फरवरी को आम बजट पेश किया जाएगा। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने बताया कि बजट सत्र में कुल 27 बैठकें होंगी। बजट सत्र के दो भागों के बीच की अवधि यानी 14 फरवरी से 12 मार्च के दौरान विभिन्न मंत्रालयों और विभागों की अनुदान की मांगों पर संबंधित स्थायी समितियां विचार करेंगी। संसद के बजट सत्र से पहले उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने पार्लियामेंट बीट कवर करने वाले पत्रकारों से मुलाकात की। उपराष्ट्रपति ने पत्रकारों को नववर्ष की बधाई दी और नए साल में उनके अच्छे स्वास्थ्य और सफलता की कामना की। कार्यक्रम में प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के प्रमुख मीडिया संस्था संगठनों के पत्रकार शामिल हुए। संसद भवन परिसर में संसद की लोकलेखा समिति की उप समिति की एक बैठक हुई। इसमें समिति ने 2021 की सीएजी रिपोर्ट संख्या 3 के आधार पर वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित क्षेत्रों में मोबाइल सेवाएं प्रदान करने के लिए यूएसओएफ परियोजना चरण वन का कार्यान्वयन विषय पर दूरसंचार विभाग और बीएसएनएल के प्रतिनिधियों के मौखिक साक्ष्य लिए। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ राजनेता शरद यादव के निधन पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने गहरा दुख जताया है। साथ ही उनके परिजनों के प्रति गहरी संवेदना भी जताई है। उपराष्ट्रपति ने ट्वीट किया कि पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव एक लोकप्रिय नेता और कुशल प्रशासक थे, जिन्होंने सार्वजनिक जीवन में उच्च मानदंड स्थापित किए। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव के दिल्ली स्थित आवास पहुंचे और समाजवादी दिग्गज के अंतिम दर्शन कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। साथ ही उनके परिजनों से भेंट कर उनको ढांढस बंधाया।
संसद सदस्य के रूप में, पार्टी के नेता के रूप में, मंत्री के रूप में, संसद में भी वो हमेशा अति पिछड़े गरीब व्यक्तियों की आवाज संसद में बनते थे। उनका नहीं रहना हम सब के लिए बहुत बड़ी क्षति है।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने federation of automobile dealers association की 12वीं ऑटो समिट को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि federation of automobile dealers association ने भारत में ऑटोमोबाइल उद्योग को सशक्त बनाने का काम किया है। लोकसभा अध्यक्ष ने ऑटोमोबाइल डीलर से ऐसी कार्य योजना तैयार करने को कहा जिससे दुर्घटना के बाद उसके कारणों के बारे में वाहन निर्माताओं, पुलिस, सड़क निर्माण और अन्य एजेंसियों को सुधार के लिए फीडबैक मिल सके। उन्होंने कहा कि वैश्विक स्तर पर भारतीय ऑटोमोबाइल क्षेत्र ग्लोबल लीडर के रूप में उभर रहा है और इनोवेशन रिसर्च के आधार पर देश के युवा विश्व का नेतृत्व कर रहे हैं।
किस तरीके से बदलते वैश्विक परिप्रेक्ष्य में अपने आप को दुनिया की बेहतरीन गाड़ी दे सकें, सुरक्षा की दृष्टि से भी, नए फ्यूल, नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी, ताकि आने वाले समय में भारत दुनिया का नेतृत्व कर सके और ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर जो रेवेन्यू आती है, जो आर्थिक तंत्र का सबसे ज्यादा अगर बड़ा हिस्सा आता है तो ऑटोमोबाइल से आता है। वह हम हमारे देश के अंदर उत्पादन गाड़ियों का यूज करें और आने वाले समय के अंदर दुनिया के अंदर भारत की बनी हुई गाड़ियां दुनिया के अंदर बेहतरीन हो, इस लक्ष्य के साथ काम करने की आवश्यकता है।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने दिल्ली से सटे गुरुग्राम में विश्व सिंधी सेवा संगम के पांचवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया।
मुझे लगता है कि ये समय भारत के उदय का सबसे महत्वपूर्ण क्षण है, जब एक कुशल नेतृत्व मिला है, एक सक्षम नेतृत्व मिला है, नई सोच का नेतृत्व मिला है और दुनिया के अंदर वसुधैव कुटुंबकम की संस्कृति को लेकर चलने वाला नेतृत्व मिला है। इस मौके पर हमें देश भर के सिंधी समाज को यहाँ पर लाकर व्यापार, उद्योग, अन्य अपॉर्चुनिटी का मौका देना चाहिए।
उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने महाराष्ट्र के शिरडी में सड़क दुर्घटना में लोगों की मौत पर गहरा दुख जताया है। सड़क हादसे में लोगों की मौत पर दुख जताते हुए उपराष्ट्रपति ने शोक संतप्त परिवारों के प्रति गहरी संवेदना जताई है और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। लोकसभा अध्यक्ष ने भी ट्वीट किया कि दुख की इस घड़ी में उनकी संवेदनाएं पीड़ित परिवारों के साथ हैं। उन्होंने घायलों की शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना भी की है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने देशवासियों को लोहड़ी, मकर संक्रांति, पोंगल, उत्तरायण, माघ बिहू, शिशु संक्रांत, खिचड़ी पोष और माघ संक्रांति की बधाई और शुभकामनाएं दी। उपराष्ट्रपति ने ट्वीट किया कि देश भर में अलग-अलग नामों से जाने जाने वाले ये त्यौहार हमारी समृद्ध सांस्कृतिक विविधता में निहित आवश्यक एकता के प्रतीक हैं। ये त्योहारों का मौसम सभी देशवासियों के लिए समृद्धि, शांति और खुशहाली लाए, साथ ही सद्भाव और भाईचारे के बंधन को और मजबूत करे। लोकसभा अध्यक्ष ने ट्वीट किया कि नवोन्मेष के ये पर्व सभी देशवासियों के जीवन में सुख, समृद्धि, खुशहाली और उत्साह लेकर आए। फिलहाल हमारी स्पेशल कवरेज में इतना ही। आप देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।